Hello guys, welcome back to my channel Pummy beauty world. तो कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब लोग स्वस्थ और मस्त होंगे। गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ nose hair waxing किस तरीके से करते हैं, कौन सी वैक्स से आप nose hair waxing कर सकते हैं, वैक्स करते समय आपने किन किन बातों का ध्यान रखना है, फुल प्रोसीजर मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर गाइज आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो आपको मेरे चैनल पर nose hair कटिंग से रिलेटेड, नोज वैक्सिंग से रिलेटेड एंड नोज मसाज से रिलेटेड काफ़ी सारी वीडियोस मिल जाएंगी। और पार्लर में जो भी काम होता है उन सब टॉपिक से रिलेटेड वीडियो भी मैंने अपने चैनल पर अपलोड कर रखी हैं, जैसे ब्लीच, फेशियल, थ्रेडिंग, waxing. तो प्लीज़ मेरे चैनल पर विजिट करें। और गाइज़ अगर आपको मेरे चैनल की video useful, interesting and knowledgeful लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें एंड बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम नोज़ के अनवांटेड हेयर्स को रिमूव करने के लिए मैं वैक्स यूज़ करती हूँ रिका की ब्राज़ीलियन वैक्स।
गाइस टू टाइम मिलती रहे।
कोई भी पील ऑफ वैक्स आप यूज़ कर सकते हैं, कटोरी वैक्स यूज़ कर सकते हैं, बीन वैक्स यूज़ कर सकते हैं, एक बिस्किट फॉर्म में ब्राज़ीलियन वैक्स आती है, आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। पर अगर आप बेस्ट वैक्स जानना चाहते हैं तो मैं काफ़ी लंबे टाइम से nose hair waxing करने के लिए रिका की ब्राज़ीलियन वैक्स का यूज़ करती हूँ। काफ़ी अच्छी वैक्स है, ईजिली सारे के सारे हेयर रिमूव हो जाते हैं और स्किन को बिल्कुल भी हार्म नहीं करती। और गाइज़ यह वैक्स स्किन के लिए काफ़ी सेफ भी है। गाइज़ वैक्स को आपने हीटर में डालकर गर्म कर लेना है और आपने ध्यान देना है कि आपकी वैक्स का टेम्परेचर नॉर्मल रहना चाहिए। उसके बाद आपने वुडन स्टिक पर वैक्स लेनी है और नोज़ को होल्ड करते हुए नोज़ के अंदर उसे डाल देना है, अच्छे से घुमाकर प्रेस कर देना है। और बीच की क्लिप हमारे से मिस हो गई थी तो हमने केवल पुल करने की वीडियो आपके साथ शेयर की है। नोज़ को होल्ड करते हुए आपने स्टिक को बाहर की साइड पुल कर देना है। वैसे तो इनके ऑलमोस्ट सारे के सारे हेयर रिमूव हो गए हैं, पर कुछ हेयर्स इनके रह गए थे तो हमने वैक्स की फिर से री एप्लीकेशन कर दी है। और गाइज रिका की ब्राज़ीलियन वैक्स जो है काफ़ी सेफ़ है, री एप्लीकेशन करने के बाद कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती, आप इसकी ईज़िली री एप्लीकेशन कर सकते हैं। और प्रॉपर तरीके से आपने वैक्स को ड्राई होने देना है और चेक करना है छूकर, जब आपको लगे कि वैक्स ड्राई फॉर्म में कन्वर्ट हो गई है उसके बाद ही हाँ आपने नोज़ को होल्ड करके स्टिक को पुल करना है, जैसा कि आपको वीडियो में दिखाया गया है। अगर आपके क्लाइंट ने नोज़ पिन वियर कर रखी है तो आप उनकी नोज़ पिन रिमूव करवा दें, पर ये जो मेरी क्लाइंट है इनकी नोज़ पिन परमानेंट वाली है, इसे रिमूव नहीं किया जा सकता, तो इसलिए हमने नोज़ पिन को पकड़कर बाहर की साइड स्टिक को पुल किया है। ईजिली इनके सारे के सारे हेयर रिमूव हो गए थे। प्रॉपर तरीके से हेयर रिमूव होने के बाद अब हम यूज़ करेंगे कोकोनट ऑयल का। गाइस जब भी आप nose hair waxing करते हैं तो आपने उसके बाद कभी भी कोई फ्रेगनेंस वाली क्रीम क्लाइंट की नोज़ में नहीं लगानी, आप कोकोनट ऑयल लगा दें।
कोकोनट ऑयल का यूज़ करने से क्या होता है, क्लाइंट की स्किन में रिलीफ भी हो जाता है और उसकी जो फ्रेगनेंस है क्लाइंट को बिल्कुल भी इरिटेट नहीं करती, उसके बाद कोई प्रॉब्लम स्किन में नहीं होती। तो अगर आपके पास कोकोनट ऑयल है तो आप उसका यूज़ करें, नहीं तो आप मस्टर्ड ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इनके कुछ हेयर्स और भी रह गए थे तो हमने फिर से थोड़ी सी वैक्स लगा दी है क्योंकि इनको पूरे के पूरे हेयर्स ही रिमूव करवाने थे। कई बार क्लाइंट बोलता है कि मुझे पूरे हेयर रिमूव करवाने हैं, तो मोस्टली इनके सारे के सारे हेयर्स रिमूव हो गए हैं। और उसके बाद मैंने यूज़ किया था कोकोनट ऑयल का। और गाइज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना एंड बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। रिका वैक्स काफ़ी अच्छी और सेफ़ वैक्स है, आप nose hair waxing के लिए यूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी नोज़ में काफ़ी कम हेयर्स हैं और आपको लगता है nose hair waxing की नीड नहीं है तो आप यूज़ कर सकते हैं nose hair कटिंग का। उससे भी आपकी नोज़ से जो बाहर हेयर आ रहे होते हैं वह रिमूव हो जाते हैं। और गाइस नोज़ मसाज से रिलेटेड इनकी वीडियो मैंने एक बना रखी है, उसे भी मैं जल्द ही आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो चलिए मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। Okay, take care, bye bye, thanks for watching, thank you so much.